बच्चों, मैं मीनाक्षी, आज मैं आपको हिंदी व्याकरण का पाठ ग्यारह पढ़ाऊंगी, जिसका नाम है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। बच्चों, भाषा को सरल और प्रभावशाली बनाने के लिए हम कई बार बहुत से शब्दों की जगह एक शब्द का प्रयोग करते हैं। कैसे? चित्रों के नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़िए और समझिए। जो खेती करता हो उसे हम क्या कहते हैं? किसान। जो रोगी की देखभाल करे वो कौन होती है? नर्स। जहाँ पुस्तकें रखी जाती हैं, पुस्तकालय। जो कपड़े सिलता हो कौन होता है वो? दर्जी। जो मजदूरी करता हो, मजदूर। सब कुछ जानने वाला वो कौन होता है? ज्ञानी। तो बच्चों, इन वाक्यों को पढ़ने से हमें पता चलता है कि अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द के द्वारा हम अपनी बात अच्छे ढंग से कह सकते हैं। आइए हम कुछ और उदाहरण पढ़ें और समझें। देखिए, जो मिठाइयाँ बनाता है वो कौन होता है? हलवाई। जो कपड़े धोता है, धोबी। जो किसी से नहीं डरता वो कौन होता है? निडर। जो फल सब्जी खाता है वो होता है शाकाहारी। जिसके पास धन न हो वो होता है निर्धन। जो मिट्टी के बर्तन बनाता है, कुम्हार। जो मरीजों का इलाज करता है वो कौन होता है? डॉक्टर। जो लोहे की वस्तुएं बनाता है, लुहार। गीत गाने वाला वो कौन होता है? गायक। चित्र बनाने वाला चित्रकार। लिखने वाला लेखक। जहाँ बच्चे पढ़ने के लिए जाते हैं, विद्यालय। पढ़ाने वाला अध्यापक। पढ़ने वाला कौन होता है? विद्यार्थी। जिसमें दया भाव हो वो कौन होता है? दयालु। जो डरता हो वो कौन होता है? डरपोक। तो इन शब्दों को पढ़ने से, इन वाक्यों को पढ़ने से हमने आज जाना कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द क्या होते हैं। अब मैं आपको गृह कार्य दूंगी जिसे आपने अपनी नोटबुक में लिखना और याद करना है। धन्यवाद।